नमस्कार दोस्तों, आज दो नवंबर है और आज भारत और बांग्लादेश के बीच टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का ये मुकाबला खेला जाने वाला है और यह मुकाबला दोपहर डेढ़ बजे से खेला जाने वाला है। और सेमीफाइनल में पहुँचने के लिए यह मुकाबला दोनों ही टीमों के लिए जीतना बहुत महत्वपूर्ण है। अभी इस समय पॉइंट टेबल में भारत दो, तीन में से दो मैच जीतकर दूसरे नंबर पर है और बांग्लादेश भी तीन में से दो मैच जीतकर चार अंकों के साथ तीसरे नंबर पर बनी हुई है। और साउथ अफ्रीका अभी टॉप पर बनी हुई है और उसके तीन में से दो मैच जीतकर पाँच पॉइंट अभी इस इस समय बने हुए हैं, जिससे वह टॉप पर बनी हुई है। अब बात करते हैं भारत की प्लेइंग इलेवन टीम की। कप्तान रोहित शर्मा, KL Rahul, Virat Kohli, सूर्य कुमार यादव, हार्दिक पांड्या, दीपक हुड्डा और ऋषभ पंत, दिनेश कार्तिक की जगह ऋषभ पंत आ सकते हैं। भुवनेश्वर कुमार, मोहम्मद शमी, अर्शदीप और रविश रविश चंद्र अश्विन की जगह भी चहल को मौका दिया जा सकता है। भारत की ओर से ओपनिंग करने वाले KL Rahul और कप्तान रोहित शर्मा दोनों को ही आज अच्छी पारी खेलनी होगी। अभी तक रोहित शर्मा ने इस वर्ल्ड कप में एक सत, एक अर्धशतक लगाया है और KL Rahul का बल्ला अभी तक चला नहीं है। तीन नंबर पर बल्लेबाजी करने वाले विराट और चार नंबर पर सूर्य कुमार यादव से भी आज फिर से बांग्लादेश के खिलाफ एक अच्छी पारी खेल सकते हैं। अब बात करेंगे बांग्लादेश प्लेइंग इलेवन टीम के बारे में। बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन टीम इस प्रकार से है: शांतो, सौम्या सरकार, लिटन दास, साकिब अल हसन, अफीफ हुसैन, मोसदेक हुसैन, नारुल हसन, यासिर अली, मुस्ताफिजुर रहमान, हसन महमूद और तस्किन अहमद। बांग्लादेश टीम भी तीन में से दो मैच जीतकर तीसरे नंबर पर बनी हुई है और रन रेट के आधार पर यह भारत से थोड़ी पिछड़ रही है, लेकिन आज का मैच अगर भारत से जीत जाती है तो बांग्लादेश के भी पूरे पूरे चांस सेमीफाइनल में पहुंचने के रहेंगे। तो इस प्रकार ये मैच दोनों ही टीमों के सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। जो भी टीम आज का मैच जीतेगी उसकी सेमीफाइनल में पहुंचने की संभावनाएं ज़्यादा बन जाएंगी। तो अभी के वीडियो में इतना ही, आगे की जानकारी के लिए बने रहे।